ये कत्ल का क्या किस्सा हुआ कर्नल? कर्नल, किस्सा क्या हुआ था उसको उसके पद से हटाने के बाद हमने वज़ीर अली को बनारस पहुँचा दिया था और तीन लाख रुपया सालाना वजीफ़ा मुकर्रर कर दिया। कुछ महीनों बाद गवर्नर जनरल ने उसे कलकत्ता यानी कोलकाता तलब किया। वज़ीर अली कंपनी के वकील के पास आ गए जो बनारस में रहता था और उसके शिका, उसने उससे शिकायत की कि गवर्नर जनरल उसे कलकत्ता में क्यों तलब करता है। वकील ने शिकायत की परवाह नहीं की, उल्टा उसे भला बुरा सुना दिया। वज़ीर अली के दो दिल में यूँ ही अंग्रेज़ के खिलाफ नफ़रत कूट कूट कर भरी है। उसने खंजर से वकील का काम तमाम कर दिया। देखो, यानी किस्सा यानी घटना, वजीफ़ा यानी सहायता वृत्ति, मुकर्रर यानी निश्चित, तलब यानी खोज। अब यहाँ पर कर्नल लेफ्टिनेंट को वज़ीर अली द्वारा वकील को मारने की घटना का उन्होंने यहाँ वर्णन किया है। ये कहते हैं कि कर्नल के ये बताने पर कि वज़ीर अली अपनी कंपनी के एक वकील को की हत्या की, लेफ्टिनेंट ने उसे हत्या की पूरी घटना का वर्णन कर्नल से करने को कहा। तो कर्नल ने घटना का वर्णन करते हुए कहा कि वज़ीर अली को उसके पद से हटाने के बाद अंग्रेज़ों ने वज़ीर अली को बनारस भेज दिया था और फिर साल के तीन लाख रुपए सहायता या गुजारने के लिए उसे देने का निश्चय किया। कुछ महीनों के बाद गवर्नर वज़ीर जनरल वज़ीर अली को कोलकाता यानी कोलकाता में या, याद करने लगा, अर्थात बुलाने लगा। वज़ीर अली कंपनी के वकील के पास गया तो उस समय वह बनारस में ही रहता था और उससे शिकायत की कि गवर्नर जनरल उसे कलकत्ता में क्यों याद कर रहा है, अर्थात उसे क्यों बुला रहा है। वकील ने वज़ीर की शिकायत पर कोई गौर नहीं किया और उल्टा वज़ीर अली को ही बुरा भला कहने लगा। वज़ीर अली के दिल में तो पहले ही अंग्रेज़ों के खिलाफ नफ़रत कूट कूट कर भरी हुई थी और वकील के इस तरह से व्यवहार ने वज़ीर अली को गुस्सा दिलाया और उसने चाकू से वही वकील का काम तमाम कर दिया। और लेफ्टिनेंट बोले और वो वहाँ से भाग गया। कर्नल यहाँ कहने लगा कि अपने जानसारा समेत आजमगढ़ की तरफ़ भाग गया। आजमगढ़ हुक्मरान ने उन लोगों को अपनी हिफाजत में घाघरा तक पहुँचा दिया और और करवा इन जंगलों में कई सालों से भटक रहे हैं। लेफ्टिनेंट, मगर वज़ीर अली की स्कीम क्या है? लेफ्टिनेंट उसको पूछने लगा कि कर्नल ये ये बताने की, बताने पर वज़ीर अली ने वकील की हत्या कैसे की? उसके बाद लेफ्टिनेंट कर्नल से पूछा कि हत्या करने का बाद वज़ीर अली कहाँ भाग गया और उसकी स्कीम क्या थी? ठीक है। कर्नल, स्कीम स्कीम यह है कि किसी तरह नेपाल पहुँच जाए, अफगानी हमले का इंतज़ार करे, अपनी ताकत बढ़ाए, सआदत अली को उसके पद से हटाकर खुद अवध पर कब्जा करे और अंग्रेज़ों को हिंदुस्तान से निकाल दे। ये है उनकी स्कीम थी। क्या स्कीम थी कि वो चाहते थे कि वो आ, वो वो ये करना चाहते थे कि कर्नल लेफ्टिनेंट को समझाता है कि वज़ीर अली किस भी तेरह नेपाल पहुँचना चाहता था। वहाँ पहुँचकर उसकी योजना है कि वह अफ़गानिस्तान का हिंदुस्तान पर हमला हमले हमले का इंतज़ार करेगा, अपनी ताकत को बढ़ाएगा, सादत अली को सिंहासन से हटाकर खुद अवध का कब्ज़ा करेगा और अंग्रेज़ों को हिंदुस्तान से निकाल देगा। यह उनकी स्कीम थी। कर्नल यह बात सुनकर लेफ्टिनेंट कहता है कि नेपाल पहुँचना तो कोई बड़ी बात नहीं थी, हो सकता है वो नेपाल भी पहुँच गया होगा। पर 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 यह कर्नल लेफ्टिनेंट को आशंका को मिटाते हुए कहता है कि अंग्रेज़ी फ़ौज और नवाब सादत अली खास सिपाही बहुत सख्ती से वज़ीर अली का पीछा कर रहे थे। अंग्रेज़ फ़ौज की पूरी जानकारी है कि वज़ीर अली इन्हीं जंगलों में कहीं छुपा है। कर्नल कहता है कि क्या बात है, गोरा दूर से गर उठा गर्द उठाती दिखाई दे रहा है। कर्नल सिपाही ने कह सिपाहियों से कह दो कि तैयारी तैयार रहे। सिपाही सलाम करके चला जाता है। लेफ्टिनेंट जो खिड़की से बाहर देखने में मसरूफ़ था, गर्द तो ऐसी उड़ रही थी कि जैसे गर्द यानी धूल धूल उड़ती दिखाई दिया तो एक वहाँ सिपाही अंदर आया, उसने कहने लगा कि सिपाही उससे कह दो कि तैयारी रखो किसकी, इसकी लड़ाई की। तो यहाँ वहाँ वो सिपाही तेज़ी से आ, आ, अपनी और कर्नल उठा उठ खड़ा और सिपाही से पूछने लगा कि उस पर सिपाही ने उत्तर दिया कि दूर से ही धूल उड़ती हुई दिखाई दे रही है। कर्नल ने तुरंत सिपाही से कहा कि वह दूसरे सिपाही से तैयार रहने के लिए कहे और सिपाही कर्नल को सलाम करके चला जाता है। फिर लेफ्टिनेंट खिड़की से बाहर देखने में व्यस्त था और कहने लगा कि धूल तो ऐसी उड़ रही जैसे एक एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाने वाले यात्रियों का समूह आ रहा है, परंतु दिखाई तो एक ही घुड़सवार दे रहा है। कर्नल भी खिड़की के पास गया और देख रहा देख कर बोला, एक हाँ एक ही घुड़सवार लग रहा है और तेज़ी से घोड़े को दौड़कर चला आ रहा है।